नमस्कार आप देख रहें स्पेशल रिपोर्ट मैं हूँ आपके साथ आयुशी गुपतार चलिरू करते हैं खबरो की ओर इरान ने इस वक्त इसराइल पर अपना दबदबा बना लिया है और इसराइल का हाल यह है कि उसने अपने जवाबी हमले को ले करके अभी तक एक बया जारी नहीं किया है इस बाद से घबराए बिल्यावित नेतन्याहू ने अपने नया तार्गेट चुल लिया है बताया जवारा है कि इसराइल की सिरा ने ओपरेशन नसुरला करने की तयारी पूरी कर ली है देखे रिपोर्ट दो हजार चुबीस में अप्राइल का महीना इसरेल के लिए ही नहीं इसरेल के प्राइम मिनिस्टर बेनमिन नेतन्याहू के लिए भी बहुत बड़ा शौक लेकर आया है नेतन्याहू के सामने तीन बहुत बड़े चैलेंज आ चुके हैं पहला चैलेंज इरान की मिसाइल है दूसरा चैलेंज लेबनन का हिस बुल्ला है और तीसरा चैलेंज है इसरेल की पबलिक जो सड़क पर उतर चुकी है पहले तो इसरेल पर इरान ने मिसाइल बरसाई इसका जवाब इसरेल की तरब से भी देने की रिपोर्ट आये लेकिन अब इस्रेल की सड़कों पर नेतन्याहू पर नारे बरस रहे हैं नेतन्याहू अपने घर में ही बुरी तरह से घिर चुके हैं नेतन्याहू या कहें कि इस्रेल पर सवाल उठने लगे हैं इरान को कहा मारा, कैसे मारा, किसे मारा, कितनों को मारा सबूत दिखाओ, इस्रेयल की जनता अब नेतनियाहू से बड़ी डिमांड कर रही है, हमास से बंदकों को छोडाने की मांग है, नेतनियाहू को हटा कर चोनाओ कराने की मांग है ये गुस्सा देखकर नेतनियाहू खामोश है इस्रेयल के लोग बहुत ज्यादा गुस्से में है, तेल अवीव की तस्वीरें बता रही हैं कि नेतनियाहू अपने लोगों के बीच भस गए ये गुस्सा देखकर इस्रेयल को इरान का साथी हेजबुला हियाद आया और पिर नेतनियाहू का ओर्डर जारी हुआ लेबनान पर फॉरन अटेक हुआ और इसका वीडियो भी बहुत जल्द जारी हो गया पहला हमला लेबनान के टायर हर्फा में हुआ दूसरी मिसाइल लेबनान के ओदा सेह में गिरी तीसरी मिसाइल से लेपनान के ख्याम को टार्गेट किया गया तीनों हमलों में हिजबुल्ला के तीन लड़ाकों को मारने का दावा किया गया है कहा जा रहा है कि इसरेयल की फौज में आउपरेशन नसरला शुरू कर दिया है इसरेयल की फौज अब हिजबुल्ला के सबसे बड़े कमांडर को मारना चाहती है हिजबुल्ला के रोजाना हमलों से परिशान इसरेयल अब इरान समर्थित इस मिलीशिया का पूरी तरह से अंध करना चाहता है और इससे ही इसरेयल का ओपरेशन नसरला कहा जा रहा है लेपनान में हेजबॉला के लडाकों के जनाजे निकल रहे हैं साथ अक्टूबर 2023 जब हमास ने इसरैल पर हमला किया था उसकी बारत से इसरैल और हेजबॉला के बीच जितनी भी लडाई होई है उसमें हेजबॉला के 285 लडाके मारे जा चुके हैं ज्यादा तर्की मौत लेबनान में हुई है जबकि कुछ सीरिया में हुए इसरेली हमलों में भी मारे गए हैं। इसके अलावा लेबनान के 60 नागरिकों की भी ऐसे ही हमलों में जान गई हैं। लेकिन इसरेल का ये दुश्मान लगातार अपनी ताकत भी दिखा रहा है। कुछी दिन पहले हिजबुल्ला ने लेबनान इसरेल बॉर्डर के पास एक इलाके में ड्रोन से हमला किया था। इस हमले में इसरेल के करीब 19 लोग जखमी हुए थे। जिसमें 14 तो इसरेल के सैनिक बताय जा रहे हैं। ड्रोन का वीडियो भी दिखा गया जो हू बहू इरान के अबाबिल्ड ड्रोन जैसा है। हेजबुल्ला को इरान का फुल सपोर्ट है और यही वज़ए है कि इमान खुमैनी से लेकर मौझूदा सुप्रीम लीडर अली खामनेई की तज़िरें हेजबुल्ला की रैलियों में नजर आती है। हेजबुल्ला के डबल गेम को काउंटर करना इस्रेयल की सिर्दर्थी बन गई है। अपने जोदकार जड़ देखाने के लिए नेतनियाहू बहुत प्रेशर में है। इस्रेयल में तनाओ है। इस्रेयल में दबाओ है। इस्राइल के सामने इरान ही नहीं, अब हिजबुल्ला और हूथी का संकट गैरा गया है। जाहिर है, ये सब देखकर इरान बहुत खुश होगा। इरान जो चाहता है, इस्राइल में वही हो रहा है। पहले इरान ने 300 से ज़्यादा मिसायल और ड्रोन से हमला किया। पूरा इस्राइल दहल उठा, नुकसान इस्राइल की जमीन को नहीं, इस्राइल के रुथबे को हुआ। जिसे इरान ने फॉरन कैश किया। इसके बाद इस्राइल से भी इरान में स्ट्राइक होने की बाद सामने आई, जिसकी आधिकादिक तोर पर पुष्टी नहीं होई। ना ही इस्राइल में कोई अफसर या नेता मूँ खोलने को तयार है। क्या इसराइल आगे नया हमला करेगा। इसका डर बना हुआ है। इरान में वलागर फिरिश्टी बता रही है कि इस वक्त इरान में जिन्दगी कैसी है। यह तहरान में चहल पहल है। लेकि तनाव महसूस किया जा रहा है। क्योंकि इसराइल वला खत्रा अभी खत्म नहीं हुआ है। इरान में सड़को पर सब सामान ने लग रहा है। लेकिन एरान की फोर्स चौकनी कर दी गई है। एयर डिफेंस से लेकर मिसाईल लांचर सब एक्टीब है। जाहिर है। इसकासर आमच जिन्दगी मेपी है। लेकिन वीकेंड की वज़से बाजार बंद रहे। एरान में दारें चपर्म काने। व इनके इनम बगें। अमरूज जम्हास्त व तत्तील एरानी हां हिसाब मुशए मुमक्न है की खिली मगाजाहा तत्तील बश़क्षन इस्रेयल में नेतन याहू की सरकार को अटा कर फॉरन चुनाओ की मांग होने लगी है। हजारों लोग बैनर पोस्टर लेकर लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं। आप देक्टेटर के लिए कर देकार के लिए देकेट नाव। कि अनु manufacturer करे लुक यसरे की है के लिए थोarch का प reviseिटन टू vermeर्यर चंद कर बश्टेश बिने कर नह को अव Ale और बाल पन्हाज एंग्ज कर अशियस अश्यर ले क्बेवाजस को मैं अवक्षन कहरवाद संवustी। आप लोर्यस यस्प मों पेयड संबustी। तेल अवीब की सडखों पर यही सवाल और यही पावाल देखकर इस्रेयल के प्रधान मंत्री का रोख एरान के बाद लेबनान की तरफ हो चुका है और जैसा बताया कि इस वक्त घाजा में हमास को खत्म करने के साथ इस्रेयल का एक और मकसद है यह है इस्रेयल की फौच का आपरेशन नसरल्ला आपरेशन नसरल्ला यानि हेजबॉल्ला की टौप लीडर शिप का खत्म यही इस्रेयल का आपरेशन नसरल्ला कहा जा रहा है लेकिन इरान के दोस्त हसन नसरल्ला और हेजबॉल्ला के केडर के हम्मत 14 अप्रेल के बाद बढ़ गई है जबसे एरान ने इस्राइल पर हमला किया है तबसे हिजबॉल्ला को मैसूस हो रहा है कि वो इस इलाके में अकेला नहीं है जो इस्राइल से टक्रा रहा है जिसके साथ अमेरिका, बिर्टेन और फ्रांस की फोर्स भी है इस वक्त इस्राइल से लेकर इरान तक माइंड गेम चल रहा है इरान ने अपने हमले के अधिकारिक तोर पर जिम्मेदारी ली और फिर पीछे गया इसके बाद जब इस्राइल की तरब से जवावी हमले की बात आई तो उसकी जिम्मेदारी तेल अवीब में अभी तक किसी ने नहीं ली है यही वज़े है कि नेतनियाहू की लीडर्शिप पर अब सबाल उट रहे हैं इस्राइल में जो लोग सडकों पर उतर कर प्रदर्शन कर रहे हैं वो हर बात के लिए नेतनियाहू को जिम्मेदार मानते हैं दुनिया की नजर इस्राइल पर अब भी बनी हुई है क्योंकि आधिकारिक दोर पर उसने अभी तक नहीं माना है कि इरान के हमले का जवाब दे दिया गया है इसलिए अपरेल का पूरा महीना ये दुनिया बहुत बड़े खत्रे से जूचती रहेगी इरान और इस्राइल की टक कर अभी खत्म नहीं हुई है अगली ख़बर की ओर अमेरिका ने इसराइल को हजारों की टादाद में गोला बारोध और मिसाल देने की तयारी कर ली है इसराइल इस से खुश है लेकिन बिन्यामिन नेतनियाहो के लिए बहुत बड़ी बैड नیو्स भी है क्योंकि अमेरिका ने इस्राइल को साथी एक ऐसी सला दी है जिससे इस्राइल ने युद्ध एक आय की हार भी सकता है देखे रिपोर्ट इस्राइल अठाट मोड में है इरान पलतवार की तयारी में है शुद्ध का पूरा माहौल बना हुआ है मिसाइले तरी हुई है जंगी जेट रेडी है फाइटर गून अटैक मोड में है दो कटर दोश्मनों में आर पार की जंग की नौबत किसी भी वक्त आ सकती है मगर इस टक्राव में जो बड़ा ट्वेस्ट आया है उसे समझने के लिए ट्रिगर पॉइंट पर चलते हैं अप्रेल महीने की पहली तारी सीरिया के दमिश्क में बारूद बरसा इरानी दूतावास देला इरान ने हमले के आरोब सीधे इस्रेल पर लगाए इस्रेल हमले से इनकार करता रहा अमेरिका ने तो खुद को दमिश्क हमले से दूर दूर तक अंजान ही बताया दमेशड़ अटैक के जवाब में इरान ने सैकनों ड्रोन और मिसाइल की बौचार इसरेल पर करदी इरानी हमले से अमेरिका ने इसरेल को कवर दिया सुपर पावर के साथ नैटो कंट्री भी इसरेल के कवच बने इसके बार जब इरान के शेकरी बेस को धुआ धुआ किया गया, तब भी अमेरिका ने हमले पर आधिकारिक बयान नहीं दिया, इसरेल की इराक स्ट्राइक से भी अमेरिका ने दूरी बना रखी है, इसके माइने क्या है, क्या युद्ध में इसरेल अकेले फस गया है, क्योंक तो मुश्किल है कि इरान इस्रेल शांती धारन करने वाले हैं लेकिन अमेरिका इस बारूदी फसाद में फसने से बच रहा है। मुझे नहीं लगता कि हमारे पास वो सभी ताकते हैं जो हम इसरेल का समर्थन करना चाहेंगे अगर उनके और इरान के बीच सीधा युद्ध होता है। माइकल एरिक का हाल में ही एक मैसेज के जरिये अमेरिकी सांसदों को ये जानकारी दी। कि उन्होंने अपनी सैनिक शमता बढ़ाने की गोजारिश प्रेसिडेंट बाइडन से की थी। जिसका जवाब देते हुए पेंटागन ने खाड़ी से ज्यादा चिंता चीन से मिल रही चोनोती को बताया था। मतलब ये कि इसरेल का साथ देने की बजाए मौजूदा वक्त में अमेरिका चीन से निपटने में जुटा है। इसके साथ अमेरिका की सबसे बड़ी कमजूरी का भी परदाफाश हुआ है। जनरल माइक एरिक ने लिखित रिपोर्ट में जानकारी थी कि एशिया महधवीद में अमेरिकी खुफिया नेटवर्क बेहत कमजूर हुआ है। सुपर पावर को एक्सपॉर्ट एजेंट नहीं मिल रहे हैं। अमेरिकी फोर्सेज को ट्रांसलेटर की भी किल्लत जिलनी पड़ रही है। युद्ध में अमेरिका को ये कमियाम बहुत भारी बढ़ सकती है। साफ है कि अमेरिका अपनी कमजूरियों को दुरुस्त किये बिना तो युद्ध में उतर में नहीं जा रहा। ऐसे में इसरेल का हाल यूक्रेन जैसा नहो जाए। जिसने अमेरिका की शैपर रूस से अदावत मोल ली और अंतहीन युद्ध में उलच गया। अगर अमेरिका वार में नहीं आया तो इसरेल अकेले कितने दुश्मनों से भिड़ेगा इससे समझना होगा। इरान के पाले में अरब मुलकों की पूरी ताकत जुटेगी। इसमें किसी को संदे नहीं है। इरान के साथ विद्रोही लड़ाकों की खोखार पल्टन भी होगी। इरान को परदे के पीछे रहकर भूस का साथ भी मिल सकता है। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के कट्टर आतंकी भी इरान के लिए कुर्बानी देने के लिए तैयार बैठे हैं। अकेला इसरेल इन सबसे कैसे जंग लड़ पाएगा, कब तक लड़ पाएगा कहना मुश्किल है। लेकिन अमेरिका सिर्फ चीन के खत्रे भर को देखते हुए इसरेल को अकेले छोड़ रहा हो। ऐसा भी नहीं। अमेरिका लंबे अर्से से अपनी रण्वीती पर काम कर रहा है। ekaat अमेरिका ने कई फ्रंट से छुटकारा पाया। अपनी फॉज हटा ले थी। आईसांई के खिलाफ ऑप्रेशन मिलागे शुपर पावर के 700 सोल्जर वापस बुलाए गए थे। 2020 में इराक में मौझूद 5000 जबानों में भी अमेरिका ने कमी की थी। अमेरिका ने 2021 में अफगानिस्तान से 3000 सैनिकों की वतन वापसी करवाई। हाल ही में अमेरिका ने अइलान किया कि वो नाइजर से अपने 1000 सैनिक अटाएगा। अमेरिका ने पश्यम अफ़ीकी देशों से सैनिकों की वापसी का पूरा प्लान बना रखा है। यही रोड मैप आगे मिडल इस्ट में भी लागो हो सकता है। हाला कि अमेरिका कभी भी पूरी तरह इस इलाके से दूरी बनाने का जोख्यम नहीं उठाएगा। क्योंकि दुनिया भर में अमेरिका के 800 मिलिटरी बेस सैं, दुनिया के 70 से ज़्यादा देशों में अमेरिकी फौर्ज तैना, एशिया में कतर का अल उदीद एयर बेस अमेरिका का सबसे बड़ा सैन अड़ा है, जहां 11,000 अमेरिकी सैन कर्मियों की तैनाती है। इस से अर बेस से अमेरिका खाड़ी के 18 देशों में अपने सैन ने ओपरीशन अंजाम दे सकता है। मगर अमेरिका के लिए यही सैन ने तनाती मुश्किल की भी वज़ब बनती है। खाड़ी में मौझूद तमाम आतन की गुर्ट इन अड़ों को आए दिन टार्गेट बनाते हैं। अमेरिका को दुश्मन चुनने की जरूरत भी नहीं पड़ दी। उससे दुश्मनी मोल लेने खुद बखुद आ जाते हैं। ऐसे हालात में अमेरिका एक नए फ्रंट पर आर पार की जंग से बचने की रणनीत ही अपना रहा है। लेकिन इसरेल चाह कर भी जुद से अलग नहीं रह पाएगा। क्योंकि इरान का गुस्सा सात्में आस्मान पर है। इसरेल के हमले से खायल इरान पलतवार की तैयारी में है। और आप वर्ल्ड में इरान का समर्थन भी बढ़ता जा रहा है। इरान, सीरिय, जॉर्डन, तुर्की जैसे इसलामिक देश सीधे तोर पर इरान को सपोर्ट करते हैं। एट्मी ताकत पाकिस्तान भी खुल कर इरान के साथ है। ऐसे में अकेला इसरेल सभी देशों से ठक कर ले पाएगा। ऐसा मुम्किन नहीं। ये भी सच है। इसरेल बिना नेटो और अमेरिका के सपोर्ट के जंग में पुतरनी की वलती कभी नहीं करेगा। और चले यार उकते एक छोड़ से ब्रेक के लिए जल्द लोटेंगे।